आइए बच्चों, अब हम देखते हैं एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यापार की वैधानिक स्थिति क्या है। What are the legal positions of sole proprietorship. अब बच्चों, जैसे कि आप स्क्रीन पर इसका पहला बिंदु देख रहे हैं कि अनुबंध करने की क्षमता यानी कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट। इसमें क्या हम समझ सकते हैं कि इस बिंदु में ये कहना चाहता है कि एकाकी स्वामित्व के व्यवसाय, जो व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं वो उनमें क्या होना चाहिए, अनुबंध करने की क्षमता होनी चाहिए। उनमें कुछ ऐसे गुण होने चाहिए जिनसे कि वह वैधानिक रूप से उस व्यवसाय को चलाने योग्य बने। सबसे पहली बात, उनकी जो आयु होनी चाहिए वो 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। दूसरी चीज़, उनका मस्तिष्क स्वस्थ होना चाहिए, मतलब मानसिक तौर पर एक वह स्वस्थ मानव होने चाहिए। तीसरी चीज़, वे बैंकों द्वारा दिवालिया घोषित नहीं होना चाहिए। जो व्यक्ति या जो व्यवसायी इन तीन गुणों को रखते हैं या तीन अनुबंधों पर उतरते हैं, वो लोग क्या कर सकते हैं, एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यापार को शुरू कर सकते हैं या उनके लीगल पोजीशंस में वो आते हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, हम दूसरे बिंदु की ओर चलते हैं कि इसका लीगल जो पोजीशन है दूसरा वह है क्या, वह है असीमित दायित्व यानी अनलिमिटेड लायबिलिटी। अब देखिए बच्चों, जो एकाकी व्यवसाय होता है उसमें जो जिम्मेदारी होती है या दायित्व की हम बात कर रहे हैं वो केवल व्यवसाय की संपत्ति पर नहीं होती, बल्कि जो क्या होता है, व्यवसायी होता है उसकी निजी संपत्ति भी उसके लिए उत्तरदायी होती है। हम तीसरे बिंदु पर चलते हैं, वो कहता है वैध व्यवसाय यानी लीगल बिजनेस। कोई भी व्यवसायी जब अपना व्यवसाय शुरू कर रहा है तो उसका जो व्यवसाय होता है वह उसे वैध रूप से करना चाहिए। वह अकेले शुरू कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि वह क्या करेगा, शराब बेचना शुरू कर देगा छुपकर या ऐसे कुछ तो भी ऐसे कार्य करेगा जो वैधानिक रूप से सही नहीं है। अगर जैसे कि आप जानते हैं जो लोग शराब विक्रेता होते हैं वो भी क्या करते हैं, शासन के द्वारा अनुज्ञा पत्र प्राप्त करते हैं या लाइसेंस ले, लेते हैं उस कार्य को करने के लिए। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि चौथा बिंदु क्या है। चौथा बिंदु जो है वो कहता है कि कर संबंधी नियमों की पूर्ति यानी कंप्लायंसेस ऑफ टैक्सेशन रूल्स। अब क्या कहना है कि यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार के व्यवसाय को शुरू करता है और उसे जब कर देने की बात आती है तो राजकीय, अंतर्राजकीय जिस तरीके के भी कर देने होते हैं वह उस कर को दे सके। ठीक है, और साथ ही साथ वह शासन के नियम व उपनियमों का भी पालन कर सके।
हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं। वह कहता है कि जनहित विरोधी कार्य नहीं, work against public opinion prohibited. मतलब बच्चों कि ऐसे कोई भी व्यवसाय को नहीं करना चाहिए जो कि जनहित के विरोध में कार्य करे। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वो इस तरीके का व्यवसाय शुरू कर दे कि वो विस्फोटक सामग्री बनाना शुरू कर दे, लोगों के बीच में रह करके, एक बहुत बड़ी जनसंख्या के बीच में रह करके विस्फोटक सामग्री बना रहा है, तो यह जनहित के विरोधी है। तो इस तरह के बिंदुओं का पालन करने से जो क्या होगा, एक एकाकी स्वामित्व या एकाकी व्यापार की वैधानिक स्थितियों को वो संपूर्ण कर सकता है। हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि एकाकी व्यापार के गुण या लाभ या उनके महत्व क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अगर हम लाभ, गुण या महत्व की बात करें तो पहला जो लाभ है वो कहता है सरल प्रारंभ तथा समापन। जैसे कि हमने उसके फीचर्स डिस्कस किए थे, विशेषता डिस्कस की थी, उसी तरह यह उसका गुण भी दर्शाता है कि जो एकाकी व्यापार होता है या व्यवसाय होता है उसे प्रारंभ करना और उसका समापन करना किस पर निर्भर करता है, वह पूरी तरह निर्भर करता है उस व्यवसायी पे। ठीक है, तो वह एक बहुत सरल क्रिया होती है कि वह इस कार्य को कब करना चाहता है और कब नहीं करना चाहता। जो दूसरा लाभ होता है वो होता है शीघ्र निर्णय, क्योंकि वह एक एकल व्यक्ति कार्य कर रहा है, वहाँ पर विभिन्न मस्तिष्क एक साथ कार्य नहीं कर रहे हैं, तो सारे जो डिसीजंस रहते हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं, उस अकेले व्यक्ति पर करते हैं। तो उस स्थिति में क्या होता है, जो निर्णय लिए जाते हैं वो शीघ्र ले लिए जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, जो इफ्स एंड बट्स आते हैं, मतलब क्या होता है कि कब किसी टॉपिक पे हमें निर्णय लेना है, ठीक है, कोई एजेंडा आया उस पर डिसीजन लेना है, तो वहाँ पे एक मस्तिष्क कार्य करेगा तो वो दो से तीन ओपिनियन रख सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा ऑप्शंस उसके पास नहीं रहेंगे। लेकिन यही हम देखें जब हम ग्रुप में काम करते हैं या बड़े व्यवसायी जब काम करते हैं तो वहाँ पे विभिन्न मानव संलग्न होते हैं। जब विभिन्न मानव वहाँ संलग्न होंगे तो वहाँ पे अर्थात विभिन्न मस्तिष्क काम करेंगे तो वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शंस भी अवेलेबल होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ओपिनियंस भी होंगे। तो इस स्थिति में क्या होता है कि डिसीज़न लेना थोड़ा सा क्रिटिकल हो जाता है। तो यहाँ पे यही कह रहा है कि यहाँ शीघ्र निर्णय ले लिया जाता है, क्योंकि वहाँ यहाँ पर क्या होता है, व्यवसायी जो होता है एकल होता है। अगला जो लाभ है वो कहता है कार्य व परिणाम का प्रत्यक्ष संबंध होता है। देखिए सीधी सी बात है, अगर वह व्यक्ति परिश्रम करता है, मेहनत करता है, लगन से अपने कार्य को कर रहा है, तो सीधी सी बात है क्योंकि सारी चीज़ें उस व्यक्ति पे ही डिपेंड कर रही हैं तो उसका परिणाम भी अच्छा ही होगा। लेकिन इन केस वो अपने कार्य को पूरे मन से नहीं कर रहा है, पूरे समर्पण भाव से नहीं कर रहा है, तो उसका रिजल्ट भी वह सही नहीं मिलेगा या फ्रूटफुल नहीं होगा उसके लिए।
आगे बढ़ते हैं हम चौथे लाभ की ओर। चौथा लाभ कहता है कि कार्य की स्वतंत्रता। जैसे कि मैंने आपको विशेषता में बताया था कि एकल व्यवसाय में व्यवसायी जो होता है अपने कौशल के अनुसार अपने लिए कार्य को चुनता है, तो यहाँ पर उसे कार्य को चुनने की स्वतंत्रता होती है। तो यह एक बहुत इंपॉर्टेंट लाभ होता है एकल व्यवसाय का। आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु कहता है गोपनीयता। अब देखिए, कोई भी व्यवसाय को जब हम शुरू करते हैं तो वहाँ क्या होता है, गोपनीयता बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप अगर देखें तो जिन ऑर्गेनाइजेशंस में लोग काम करते हैं वहाँ क्या होता है कि सीक्रेसी मेंटेन की जाती, सारी बातें लोगों को नहीं बताई जा सकती। वहाँ पे कुछ जो चीज़ें हैं वो सीक्रेट रखना बहुत ज़रूरी है, मैनेजमेंट से रिलेटेड या प्रबंध से रिलेटेड। तो यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि व्यक्ति एक ही है तो वहाँ पे गोपनीयता बनी रहती है। तो इस स्थिति में क्या होता है कि अगर जो कार्य है वो सही दिशा में जा रहा है, जो एजेंडा डिसाइड किया गया है, जो टारगेट डिसाइड किया है, तो उस स्थिति में क्या होगा, कार्य का प्रतिफल अच्छा मिलेगा। ठीक है, हम आगे अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं। इसे कहते हैं मितव्ययता। मितव्ययता यानी कम खर्च। अब व्यक्ति अकेला काम कर रहा है, उसको पता है कि उसके पास संसाधन कितने हैं, वह किस तरीके से इन पूरे संसाधनों का अच्छे तरीके से उपयोग कर सकता है कि कोई भी चीज़ जो है वेस्ट ना हो। तो क्या होता है, यहाँ मितव्ययता की बात आती है, क्योंकि वह व्यक्ति अकेला कार्य करता है और उसका होल सोल कंट्रोल जो होता है खुद पर होता है अपने व्यवसाय को चलाने के लिए। तो इस स्थिति में वो मितव्ययी हो जाता है और अपने पास उपलब्ध संसाधनों को वह बहुत अच्छे ढंग से इस्तेमाल करता है या उसका उपयोग करता है। अगले लाभ की ओर चलते हैं, वो कहता है साख सुविधा। साख सुविधा से हम क्या समझ सकते हैं, यदि वह व्यापारी अगर सही तरीके से काम करेगा तो उसकी जो साख है या उसका जो रिस्पेक्ट है वो क्या होता है, सभी जगह अच्छा होता है। जैसे कि आप उदाहरण के लिए समझ सकते हैं कि आपके घर के पास एक परचून की दुकान है या किराने की दुकान है। अगर आपको उस पास के किराने की दुकान से सही मात्रा में, सही कीमत में, सही क्वालिटी का सामान अगर मिल जाता है तो वहाँ पे उसकी साख बनी रहती है। तो इससे क्या होगा, आस पड़ोस के जितने भी लोग होंगे वो क्या होंगे, उसी की दुकान में जाएंगे और उसी की दुकान से सामान खरीदेंगे। तो उससे क्या बनी, उसकी साख जो है मजबूत हुई और उसका व्यवसाय आगे बढ़ा। हम अगले बिंदु की ओर चलते हैं, अगले लाभ को देखते हैं कि अगला लाभ क्या है। जो अगला लाभ है वो कहता है पूर्ण नियंत्रण। अब क्या होता है, जो इस सोल प्रोप्राइटरशिप में या एकाकी व्यापार में जो व्यापारी होता है वो एक प्रबंधक भी होता है, वो एक नियंत्रणकर्ता भी होता है, वो एक नियोजक भी होता है। मतलब सारी चीज़ें, सारे उत्तरदायित्व उस पर डिपेंड करते हैं। तो हम उसे कह सकते हैं कि उस व्यवसाय पर उसका नियंत्रण पूर्ण रूप से मात्र उसका ही होता है।
ठीक है, अगले बिंदु को देखते हैं, अगले लाभ की ओर चलते हैं, कहते हैं वह है आत्मविश्वास। अब जो व्यक्ति सारी जिम्मेदारियाँ जो हैं स्वयं उठाएगा किसी व्यवसाय को चलाने के लिए, अब क्या-क्या जिम्मेदारी हो सकती है? मान लीजिए परचून की दुकान की बात कर लेते हैं, किराना स्टोर की। तो मान लीजिए अगर क्या होता है कि वह व्यवसायी क्या कर रहा है, थोक मार्केट से खुद ही जाकर के सामान उठा के ला रहा है, फिर यहाँ पर अपने कस्टमर्स या उपभोक्ता को खुद ही वह सामान दे रहा है, साथ ही साथ वो यह भी देख रहा है, पैसों का हिसाब किताब भी देख रहा है, सारी चीज़ें मेंटेन कर रहा है, अपने उपभोक्ताओं से अच्छे संबंध भी बना रहा है वह। तो इस स्थिति में क्या हो रहा है, इतने सारे गुण उसमें निर्मित हो रहे हैं और इस वजह से क्या होगा, उसका आत्मविश्वास अपने आप बढ़ेगा कि वह अपने कार्य को बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है, जिससे कि उसका कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास सुदृढ़ होता है। हम अगले लाभ की ओर चलते हैं। अगला लाभ है दसवां लाभ, वह कहता है व्यक्तिगत गुणों का विकास। कौन-कौन से गुणों का विकास? चातुर्य, निर्णय, उसके बाद कोई समस्या आ रही है तो उसका समाधान कैसे किया जाए, अपने व्यवसाय को किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, अपने कस्टमर्स यानी उपभोक्ता को किस तरीके से अट्रैक्ट करके रखा जाए, ये सारे जो गुण होते हैं उससे उनका विकास होता है। अंतिम बिंदु कहता है व्यवसाय चयन की स्वतंत्रता। सेम है जो कि कौशल के अनुसार वो क्या करता है, व्यवसाय चयन की स्वतंत्रता है कि किस तरह का व्यवसाय करेगा। और जैसे कि कार्य की स्वतंत्रता में मैंने बताया कि वो उस पर डिपेंड करता है कि वो किस तरह का व्यवसाय स्टार्ट करेगा, लेकिन कार्य की स्वतंत्रता में वह ये कार्य कब करेगा उस पर डिपेंड करता है। व्यवसाय की स्वतंत्रता में वह किस तरीके का कार्य चुनेगा ये उसके कौशल पर निर्भर करता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या देखा, इस तरीके से हमने विभिन्न लाभों को देखा या विभिन्न गुणों को देखा कि एकाकी स्वामित्व व्यापार में या एकाकी व्यापार में किस तरह के गुण, लाभ या महत्व होते हैं। आइए एक परिभाषा देखते हैं। सर प्रोफेसर वासट के अनुसार एकाकी स्वामित्व विश्व की सर्वश्रेष्ठ है, विश्व की सर्वश्रेष्ठ व्यवसाय है यदि वह व्यक्ति इतना बड़ा हो कि वह व्यवसाय को अकेला ही संभाल सके। इससे क्या होगा, उसका भविष्य जो होगा उज्जवल होगा। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या समझा कि एकाकी स्वामित्व के क्या लाभ हैं और उससे क्या हो सकता है। आइए अब हम देखते हैं, जैसे कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह के से हम देखते हैं कि एकाकी स्वामित्व में इतने गुणों के होने के साथ-साथ क्या कुछ हानियाँ भी हैं, अगर हैं तो वो क्या हैं।
तो ये जो कुछ हानियाँ हैं वो आपके स्क्रीन पर दिखाई जा रही हैं। आइए हम एक एक करके इसको जानते हैं कि ये हानियाँ क्या हैं। पहली हानि कहती है सीमित साधन। बिल्कुल, अब क्योंकि एक ही व्यक्ति कार्य कर रहा है तो उसके पास सबसे पहला जो सीमित साधन होता है वो पूंजी। पूंजी की कमी के कारण क्या होता है, कभी-कभी वह व्यवसायी इतना ज़्यादा परेशान हो जाता है कि उसे अपने व्यवसाय को बंद करना पड़ता है। दूसरा बिंदु जो है, दूसरी हानि जो है वो कहती है सीमित प्रबंध योग्यता। एक ही व्यक्ति में सारी योग्यताएँ होना मुश्किल है। कहीं ना कहीं क्या होता है कि उसमें कोई ना कोई कमी आ जाती जिससे कि उसके व्यवसाय को हानि पहुंचने लग जाती है। ठीक है, क्योंकि एक व्यक्ति हर जगह काम नहीं कर सकता, उसे हेल्पिंग हैंड्स की ज़रूरत है। तो कभी-कभी ये हानियों का सामना इस व्यवसाय में देखा गया है। तीसरा बिंदु है अस्थायी अस्तित्व। यदि व्यवसायी जो है किसी कारणवश अपने व्यवसाय को आगे चलाने में मुश्किल होती है उसको, या उसकी मृत्यु हो जाती है, या वो अस्वस्थ हो जाता है, तो उत्तराधिकारी न होने की वजह से उसे इस व्यवसाय को क्या करना पड़ता है, रोकना पड़ता है या बंद करना पड़ता है। आगे देखते हैं अगली हानि क्या है। अगली हानि है गोपनीयता से संदेह। अब सिंपल सी बात है कि गोपनीयता जो है एक व्यवसाय में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया, इनके लाभ में बताया, लेकिन गोपनीयता से संदेह भी उत्पन्न होता है। तो ये क्या होता है, इन फ्यूचर व्यवसाय को हानि पहुंचाने का काम करता है। छठवां बिंदु या छठवीं हानि ये कहती है कि शीघ्र निर्णय घातक होने की संभावना। अब एक ही व्यक्ति निर्णय ले रहा है, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो है जब हम कोई डिसीज़न लेते हैं तब हम उनके कुछ पहलुओं पर ध्यान देना छोड़ देते हैं। सेम स्थिति जो होती है उस व्यवसायी के साथ भी हो सकती है कि व्यावसायिक वातावरण में जब वह कोई निर्णय ले रहा है तो उससे निर्णय लेते समय कुछ बिंदु छूट जाएं और जैसे ही वो शीघ्र निर्णय पे पहुंचता है उसका निर्णय जो होता है वह उसके लिए ही मुश्किल पैदा करते हैं। तो इस स्थिति में क्या होता है, शीघ्र निर्णय जो होता है घातक सिद्ध होता है। अगली हानि है सीमित ऋण क्षमता। अब एक ही व्यक्ति जो है अकेला कार्य कर रहा है, अगर उसे पूंजी की आवश्यकता है वह ऋण लेता है, लेकिन अब ऋण पर क्या देना पड़ता है, ब्याज देना पड़ता है, तो वह अपनी क्षमता के अनुसार ऋण लेगा। लेकिन यदि उसके व्यवसाय को अधिक पूंजी की आवश्यकता होगी तो इस स्थिति में क्या होगा कि उसकी ऋण लेने की क्षमता कम होने के कारण उसके व्यवसाय पर यह दुष्प्रभाव पड़ेगा और उसका व्यवसाय बंद होने की स्थिति में भी आ सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगले जो है हानि की ओर बढ़ते हैं। अगली हानि कहती है अनुपस्थिति में क्षति। अब क्या है कि अगर इन केस व्यवसायी अनुपस्थित हो गया, मान लीजिए जैसे मैंने किराना स्टोर की बात की, किराना स्टोर में जो व्यक्ति बैठता है, व्यवसायी बैठता है, वो मान लीजिए किसी कारणवश वश चला गया किसी काम से, उसको भी दूसरे भी काम हो सकते हैं, तो उस स्थिति में जो कस्टमर्स आए उनको कौन अटेंड करेगा? या मान लीजिए वो बीमार हो गया, वो किसी वजह से अपना थोक का माल उठाना नहीं जा पाया, तो उसकी अनुपस्थिति को यहाँ कौन पूरा करेगा? तो इस स्थिति में क्या होता है, उसको हानि का सामना करना पड़ता है या उसके व्यवसाय को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। आगे हम बढ़ते हैं अगली हानि की ओर। अगली हानि है सीमित व्यापार क्षेत्र। अब क्या होता है, चूंकि इस स्थिति में जो व्यापार किया जाता है उसका क्षेत्र सीमित होता है। जैसे कि मैं आपको उदाहरण मैंने बताया, किराना स्टोर का बताया, बढ़ई का बताया, उसके बाद मैंने आपको बताया जो आयरन करते हैं वो लोग, मोची का बताया। तो इनका जो व्यापार का क्षेत्र होता है, जैसे कि मैंने इसके उदाहरण बताया, उससे स्पष्ट है कि इनका जो व्यापार का क्षेत्र होता है वो सीमित होता है। अगली हानि है, वो कहते हैं बड़े व्यवसायी के लिए अनुपयुक्त। अब इतनी सारी हानियों को जानने के बाद क्लियर है कि जो एकाकी व्यापार है या सोल प्रोप्राइटरशिप है वह बड़े व्यवसाय नहीं चलाए जा सकते। बड़े व्यवसाय को चलाने के लिए बहुत से लोगों की आवश्यकता होती है। एक सिंगल मैन या एक व्यक्ति केवल क्या उस बड़े व्यापार को नहीं चला सकता। तो बच्चों इस तरीके से जो है हमने एकाकी व्यवसाय के जो लीगल कॉन्स्टेंट्स हैं उनको जाना, साथ ही साथ उसकी लाभ और उसके हानियों को जाना।